तो देखो भाई, आ गया है सीज़न सर्दियों का। अब सर्दियों का सीज़न है, यानी हरी भरी ताज़ी सब्ज़ियाँ और साथ साथ में बहुत ही ज़्यादा यमी सी हम बनाने वाले हैं गाजर मटर की सब्ज़ी। तो बेसिकली ना गाजर, मटर, शिमला मिर्च जितनी सर्दियों की सब्ज़ी है ना, सब मिक्स करके ये वाली हम सब्ज़ी बनाएँगे। गुजरात में इसे मिक्स वेज भी बोलते हैं, उस साइड तो ये बहुत ज़्यादा फ़ेमस होती है क्योंकि वहाँ ठंड बहुत कम पड़ती है और जैसे ही गाजर वगैरह आने का सीज़न होता है तो फटाक से ये लोग ये सब्ज़ी बना लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर एक कढ़ाई ले लेंगे, दो बड़े चम्मच ऑयल डालेंगे। ऑयल डालने के बाद इसे अच्छी तरीके से गर्म होने देंगे, तब तक हम इंट्रो कर लेंगे। हेलो मेरे बावर्ची, सत श्री अकाल, आदाब, नमस्ते। Welcome to my channel Foodie Bawarchi. अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो फटाफट से कर लीजिए बिना किसी देरी के। अब देखिए यहाँ पे ऑयल गर्म हो गया है तो मैंने दो बड़े चम्मच के करीब लहसुन को कूट के इसके अंदर डाल दिया है। तो लगभग इसमें सात से आठ लहसुन की कलियाँ थीं जिसे मैंने अच्छे तरीके से कूट लिया है और ये कढ़ाई के अंदर डाल दिया है। अब हम इसे जो है अच्छे तरीके से गर्म होने देंगे। एक बार लहसुन जब हल्का ब्राउन कलर का हो जाए, यानी कि हमारा लहसुन अच्छे से पक चुका है और ना एक बहुत ही अच्छे से ना फ्लेवर आता है जो गोल्डन ब्राउन करके जो लहसुन होता है ना उसका। अदरवाइज़ लहसुन अगर कच्चा रह जाए तो उसका फ्लेवर इतना अच्छा एनहेंस नहीं हो पाता। तो यहाँ पे हमारा लहसुन अच्छे से ब्राउन हो गया है। अब इसके अंदर मैंने चॉपर में एक प्याज को बारीक काट के इसमें डाल दिया है। आप यहाँ पे ना लंबा प्याज भी काट के डाल सकते हैं, जो भी आपको सही लगे। तो यहाँ पे हमने प्याज डाल दिया है। लहसुन और प्याज को हमने अच्छे तरीके से अब भून लेना है। तो ये जो सब्ज़ी है आप पूड़ी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। दाल चावल अगर बनाए हों तो उसके साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। अदरवाइज़ दो ब्रेड के बीच में इसकी स्टफिंग करके सुबह का टाइम ब्रेकफास्ट में भी दे सकते हैं। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यमी ये जो सब्ज़ी है ना, ये बन के रेडी होने वाली है। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से हमारे ये जो प्याज और लहसुन है वो ब्राउन अच्छे तरीके से हो गए हैं और फिर उसके बाद इसे हम रख देंगे साइड में। अब यहाँ पर मैं इसमें डाल दूँगी टमाटर। तो टमाटर यहाँ पे मैंने एक चॉप कर लिया है, एक ही प्याज लिया है, अखा एक ही टमाटर मैंने यहाँ यूज़ किया है। अगर आप दो प्याज ले रहे हैं तो दो टमाटर अच्छे से यूज़ कीजिए। फिर उसको अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद इसमें जाएँगे थोड़े मसाले। एक चम्मच के करीब इसमें जाएगा नमक, एक चम्मच के करीब ही इसके अंदर जाएगी हल्दी और आधा चम्मच के करीब इसमें जाएगा लाल मिर्च का पाउडर और आधा चम्मच के करीब इसमें जाएगा सूखा धनिया, सूखे धनिया का जो पाउडर होता है वो। थोड़ी सी लाल मिर्च आप अपने हिसाब से एडजस्ट कीजिए। मैंने एक से डेढ़ चम्मच के करीब इसमें डाल दी है। अब अच्छे तरीके से इसको कर लेंगे मिक्स और इसे अच्छा हमने ना भूनने देना है। इसे तब तक भूनना है जब तक कि इसका जो ऑयल है वो सेपरेट ना हो जाए। अब आपको अगर लग रहा है कि मसाले थोड़े से जलने वाले हैं या तो फिर मसाले नीचे लग रहे हैं तो आप इसमें ना दो चम्मच के करीब पानी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे दो चम्मच के करीब पानी ऐड कर देंगे और अच्छे से फिर से इसे मिला लेंगे।
इससे मसाले जलेंगे भी नहीं और टमाटर जो है वो मसालों के साथ अच्छे तरीके से पैक भी हो जाएगा। तो यहाँ पे अच्छे से हमने इसको मिक्स कर लिया है। अब इसे तब तक पकाएँगे जब तक कि ऑयल ऊपर ना आ जाए और हमारे रस्से वाला टमाटर जो है वो अच्छे से पक ना जाए। तो यहाँ पे इसे दो मिनट के लिए फुल फ्लेम पर अच्छे से पकने देंगे। तो देखिए सब्ज़ियाँ तो आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं इसमें। मैं यूज़ कर रही हूँ मेन तो गाजर साथ साथ में मटर और एक के करीब शिमला मिर्च। तो मैंने यहाँ आधा किलो गाजर ली है साथ साथ में मैंने यहाँ पर एक कप के करीब मटर लिया है और एक शिमला मिर्च मैंने यहाँ पे ली है। इस तरीके से अगर आप सब्ज़ी बनाएँगे तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगी। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं गाजर को छील के इस तरह काट लिया है, एक कप मटर है और शिमला मिर्ची है। इसको हम इसमें अब ऐड कर देंगे। सारी गाजर मटर हम इसमें अच्छे तरीके से डाल देंगे। तो ये देखिए मैं सारी गाजर मटर अच्छा सा वॉश करा हुआ इसके अंदर डाल दूँगी। ध्यान रखिए गाजर के ऊपर काफ़ी मिट्टी आती है तो अच्छे से दो तीन बार इसे वॉश कीजिए। तो यहाँ पे इसे वॉश करने के बाद इसमें हमने डाल दिया है। अब अच्छे तरीके से इसको मिक्स करेंगे और लो फ्लेम पर इसे कवर करके कुक करेंगे। देखिए मिक्स करते टाइम तो फ्लेम फुल रखिए ताकि मसाला अच्छे से जो है वो गाजर पे कोट हो जाए और उसके बाद इसे कम यानी कि धीमी आंच पे हमने पकने के लिए छोड़ना है। कोई एक्स्ट्रा पानी डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि गाजर में अपने आप का ही बहुत सारा पानी होता है, उसी में ये पकेगा। तो इसको अच्छे से अब हम मिक्स करेंगे और लो फ्लेम पर इसे कवर करके कुक करने को छोड़ देंगे। आप चाहें तो इसे खुला भी पका सकते हैं, लेकिन वो ज़्यादा टाइम लेगा तो इसलिए इसे कवर कर देंगे और लो फ्लेम पर पाँच से सात मिनट तक पकने के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पे देखिए, इसे कवर करने के बाद ये कुछ इस तरीके का हो जाएगा पाँच मिनट के बाद। तो अब हम बता देते हैं कि ये देखिए, गाजर ने पानी छोड़ दिया है। अब मैं इसमें ना एक सीक्रेट मसाला डाल रही हूँ। ये बिल्कुल ऑप्शनल है डालना, लेकिन अगर आप डालेंगे तो सब्ज़ी में चार चाँद कहते हैं वो लग जाएँगे। अगर आपके पास घर का देसी गरम मसाला है, वो आप डाल सकते हैं। अदरवाइज़ आप इसमें डालिए एक बड़े चम्मच के करीब ये किचन किंग मसाला है। देखिए भाई, मैं तो शुद्ध खाने में ज़्यादा बिलीव करती हूँ तो यहाँ पर इनके जो होते हैं ना, प्रीमियम क्वालिटी के बहुत ही टेस्टी मसाले होते हैं भोज के, ये आपको अमेजन पे मिल जाएँगे या इनके ऑफिशियल साइट पे भी मिल जाएँगे। तो एक बड़े चम्मच के करीब इसमें जाएगा किचन किंग मसाला। अगर आपके पास ये मसाला नहीं है, आप घर का देसी गर्म मसाला भी ऐड कर सकते हैं। जब तक कि आप इसे ऑर्डर करेंगे, फिर उसको अच्छे से कर लेंगे हम मिक्स। मिक्स करने के बाद इसे दो मिनट खुले में पकाएँगे ताकि सारा पानी जो है वो गाजर पी ले और अच्छे से हमारी गाजर जो है ना वो भी पक चुकी है। ऊपर डालेंगे खूब सारा हरा धनिया। हरे धनिया के साथ साथ ऊपर से आप ना हरी मिर्ची भी चॉप करके डाल सकते हो। अच्छा क्रंच आएगा, अच्छी स्पाइसी भी लगेगी। ये हमारी सब्ज़ी बनके बिल्कुल रेडी है। आई होप आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। और अगर आपको ये टेस्टी यमी सी रेसिपी पसंद आई है ना तो बस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। और एक टिप बता देती हूँ, धनिया डालने के बाद दो मिनट और पकाया कीजिए। धनिया का जो फ्लेवर है वो भी अच्छे से आएगा सब्ज़ी के अंदर। और ऊपर से गार्निशिंग में थोड़ा सा धनिया बचा लीजिए। और ये हमारी सब्ज़ी रेडी है। दाल, चावल, परोठा किसी के साथ भी इंजॉय कीजिए। फुल्का रोटी के साथ भी बहुत टेस्टी लगेगी। और सर्दियों को वेलकम कीजिए क्योंकि बहुत सारी सर्दियों की स्पेशल रेसिपीज़ आने वाली है।
आप सभी के लिए स्पेशल Foodie Bawarchi के चैनल पे। तो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, नीचे सब्सक्राइब बटन है, प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को like and share with your friends.